तो अगर हम लोग saff championship 2021 का ग्रुप टेबल देखें तो इस समय नेपाल की टीम नंबर वन रैंक पर है छः पॉइंट्स के साथ, और वहीं पर इंडियन नेशनल football team है फोर्थ रैंक पर दो पॉइंट्स के साथ। पर अगर कल वाले मैच में इंडियन नेशनल football team हरा देती है नेपाल की टीम को तो सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएगा। इंडियन नेशनल football team पाँच पॉइंट्स पर चली जाएगी और कहीं ना कहीं बनी रहेगी saff championship 2021 के फाइनल्स के लिए क्वालिफाई करने की रेस में। और साथ ही साथ अगर कल का मैच जीतती है इंडियन नेशनल football team तो जो उनका फाइनल गेम होगा अगेंस्ट मालदीव्स वो भी एक मस्ट विन होगा। और उसमें अगर जीतती है इंडियन नेशनल football team तो डेफिनेटली क्वालिफाई करेगी saff championship 2021 के फाइनल्स के लिए। पर क्वेश्चन यही है गाइस कि क्या इंडियन नेशनल football team हरा पाएगी नेपाल को? तो बात कुछ ऐसी है कि अभी तक saff championship 2021 में इंडियन नेशनल football team ने दो मैचेस खेले हैं। पहला मैच अगेंस्ट बांग्लादेश एक एक के ड्रॉ पर ख़त्म हुआ। दूसरा मैच अगेंस्ट श्रीलंका ज़ीरो ज़ीरो के ड्रॉ पे ख़त्म हुआ और श्रीलंका वाली गेम हम फैंस के लिए बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग थी क्योंकि श्रीलंका एक बहुत ज़्यादा इन्फीरियर टीम है। इंडिया से इनका फीफा रैंक है 205 यानी कि 205 और वहीं पर इंडिया का फीफा रैंक है 107 यानी कि 107 मतलब 98 रैंकिंग्स नीचे जो हमसे टीम है उसको हम हरा नहीं पाए इंडिया वर्सेस श्रीलंका वाले मैच में। तो ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग था। पर कोच igor stimach के तो गाइस सॉरी कुछ और थे, उनका कहना था कि इंडिया ने डोमिनेट किया इस गेम को। तो भाई इगोर को कोई समझाओ कि पोजीशन ज़्यादा होने का ये मतलब नहीं है कि तुमने मैच को डोमिनेट किया। मैच को डोमिनेट करने की परिभाषा शायद ये है कि आपको कितने क्लियर कट चांसेस मिले। तो इंडिया वर्सेस श्रीलंका वाले गेम में शायद से मुझे सिर्फ एक क्लियर कट चांस याद है जो कि था उदांता सिंह का बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट क्रॉस जिसे हेड इन किया था लिस्टन कोलासो ने। अनफॉर्चुनेटली लिस्टन स्कोर नहीं कर पाए, पर वो एक गोल हो सकता था अगर लिस्टन सही से कनेक्ट करते। उसके अलावा गाइस मुझे कोई भी क्लियर कट चांस याद नहीं है। तो इगोर के साथ गाइस सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये ना ही प्लेयर्स के साथ कंसिस्टेंट है और ना ही फॉर्मेशंस के साथ कंसिस्टेंट है। साथ ही साथ ये किसी भी प्लेयर को किसी भी पोजीशन में खिलाने का दमखम या फिर बहुत ही ज़्यादा रेयर टैलेंट रखते हैं। जैसे कि लास्ट गेम में अगेंस्ट श्रीलंका इंडिया की जो बैक फोर थी उसमें जो दो सेंटर बैक्स थे वो एक्चुअल में विंग बैक्स थे। राहुल बेके एक राइट बैक है, सुभाशीष बोस एक लेफ्ट बैक है और ये दोनों एज अ सेंटर बैक खेल रहे थे उस गेम में। तो अगर आपने इनकी पोजीशनिंग देखी हो तो अगर कोई भी टीम होती श्रीलंका के अलावा, मतलब कोई भी टीम जिसका अटैक श्रीलंका से ज़्यादा पोटेंट है, वो डेफिनेटली इंडिया के अगेंस्ट गोल्स कर सकती थी, क्योंकि इनकी पोजीशनिंग ही काफ़ी ज़्यादा वाइड थी जब इनके पास बॉल नहीं होती थी। तो मतलब इतनी वाइड पोजीशन थी कि आप बीच से शायद से ट्रेन निकाल दें, तो इतनी ज़्यादा वाइड पोजीशन थी। तो अगर किसी और पोटेंट अटैक के अगेंस्ट Igor ऐसी बैक फोर लेके जाते तो डेफिनेटली तीन चार पाँच गोल्स पड़ सकते थे हमारे अगेंस्ट। उसके बाद एक इन्फीरियर ओपोनेंट के अगेंस्ट आप दो डिफेंसिव मिडफील्डर्स खिला रहे हैं, एक सुरेश सिंह और दूसरे ग्लेन मार्टिन्स, और जो मिडफील्ड में क्रिएटिविटी का भार है वो सारा अनिरुद्ध थापा पे है, जहां पर आपको ये पता है कि ओपोनेंट इन्फीरियर है, वो डिफेंसिव फुटबॉल खेलेगा हमारे अगेंस्ट, तो शायद से आप गैम्बल कर सकते थे इक्का दुक्का और क्रिएटिव प्लेयर्स को उतारने का। साथ ही साथ गाइस एक और चीज़, आपके पास टीम में ब्रैंडन फर्नांडिस है, आपके पास सहल अब्दुल समद है, और आपको दिख रहा है कि कितनी डीप डिफेंडिंग कर लिए कर रही है श्रीलंकन टीम, तो फिर आप उतारिए ना। आप क्या उनको बेंच पे बिठाने के लिए ले गए हैं सैफ चैम्पियनशिप में? तो बात करेंगे गाइस अब फॉर्मेशन के बारे में, तो कभी igor stimach यूज़ करेंगे थ्री फाइव टू के फॉर्मेशन को, कभी फोर थ्री थ्री, कभी फोर फोर टू, कभी फोर टू थ्री वन, मतलब फॉर्मेशंस के साथ भी कंसिस्टेंट नहीं है igor stimach. उसके बाद प्लेयर्स के साथ तो कतई भी नहीं कंसिस्टेंट है igor stimach, मतलब आज जो प्लेयर खेल रहा है उसको मतलब गारंटेड नहीं है कि वो अगला मैच भी खेलेगा या उससे अगला मैच भी खेलेगा, मतलब प्लेयर्स के साथ तो कतई भी नहीं कंसिस्टेंट है ये बंदा, पता नहीं क्यों। मतलब अभी तक इनको इंडियन नेशनल football team के लिए ना कोई प्रेफर्ड फॉर्मेशन मिला है, ना ही इनको इनकी प्रेफर्ड प्लेइंग इलेवन मिली है, और शायद से इन्हें दो से ढाई साल हो चुके हैं as as the head coach of Indian national football team. तो मैं नहीं चाहता कि कल का match Indian national football team ना जीते, पर due to any bloody reason अगर इंडिया जीत नहीं पाती है इस मैच को, तो मुझे नहीं लगता कि ए I F F को ज़्यादा वेट करना चाहिए। कल के मैच के बाद सीधा ख़त्म, tata bye bye Igor Stimac, you are sacked, get the fuck out of India. बस इतनी सी बात होनी चाहिए अगर कल की गेम में इंडियन नेशनल football team नई जीत दर्ज कर पाती। तो इंडिया का जो कल का मैच है अगेंस्ट नेपाल, वो शाम साढ़े नौ बजे यानी कि nine thirty P M Indian standard time पे शुरू होगा। आप लोग इस मैच को यूरो स्पोर्ट्स पर देख सकते हैं। और अब बात करेंगे दोनों ही टीम्स के पॉसिबल लाइनअप के बारे में। तो इंडियन नेशनल football team का पॉसिबल लाइनअप होगा कुछ इस प्रकार का, और वहीं पर नेपाल नेशनल football team का पॉसिबल लाइनअप होगा कुछ कुछ ऐसा। तो guys that's it with the video. I hope आपको अच्छी लगी है ये वीडियो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Peace out.